नमस्कार। दूरदर्शन यादगिरी के हिंदी प्रोग्राम चमेली की इस प्रस्तुति में मैं आपकी होस्ट पूनम गोलेचा आप सबका तहे दिल से स्वागत करती हूँ। आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक जिसने पूरे देश में हलचल मचा रखी है, वंदे भारत एक्सप्रेस के बारे में बात करने जा रहे हैं। आज हम सब चाहते हैं कि ज़िंदगी की हर चीज़ बहुत तेज़ हो, हमें जल्दी मिले, हम अपनी डेस्टिनेशन जल्दी से जल्दी पहुंच सकें। बुलेट ट्रेन को टक्कर देने के लिए फ़्लाइट तो आज की माध्यम सबसे तेज़ मीडियम है, बट जो वंदे भारत एक्सप्रेस ने एक्साइटमेंट देश भर में क्रिएट कर रखा है, उसकी स्पीड, उसकी नीटनेस, उसकी एकदम टाइम पे आने वाली कैपेबिलिटी। आज हमारे साथ स्टूडियो में है Abhay Kumar Guptha जी, जो कि 1989 रेलवेज़ में उन्होंने ज्वाइन किया। वो आज हमसे बात करने जा रहे हैं वंदे भारत एक्सप्रेस के बारे में। Secunderabad डिवीज़न के Divisional Railway Manager हैं। Secunderabad का इतना बड़ा जो डिवीज़न है वो सिंगल हैंडेडली हैंडल कर रहे हैं और आज हमसे बात करेंगे अबाउट Vandhe Bharath Express। आपका बहुत बहुत स्वागत है चमेली के स्टूडियो में।
Thank you, धन्यवाद।
बहुत बहुत शुक्रिया कि आज हमारे साथ आप जुड़े और देश भर में जो एक्साइटमेंट क्रिएट कर रही है वंदे भारत एक्सप्रेस, उसके बारे में आज हमें बताइए कि Secunderabad से अभी जो नई ट्रेन फ्लैग ऑफ की गई है, 15 जनवरी को ही हुई है, फ्रॉम Secunderabad टू विशाखापट्टनम, तो इसकी जर्नी के बारे में, वंदे भारत एक्सप्रेस के बारे में आज हमारी ऑडियंस को बताइए।
बहुत बहुत धन्यवाद। सभी दर्शकों को मेरा बहुत बहुत नमस्कार। अ, सबसे पहले तो मैं दूरदर्शन को धन्यवाद देना चाहूँगा आज मुझे यहाँ पर बुलाने के लिए, और इस वंदे भारत एक्सप्रेस का जो सब्जेक्ट है उसके बारे में जो जानकारियाँ हैं उनको अपने दर्शकों तक पहुँचाने के लिए। वंदे भारत एक्सप्रेस के बारे में बताने से पहले मैं थोड़ा सा अपना Secunderabad मंडल के बारे में आप लोगों को बताना चाहूँगा। Secunderabad रेलवे मंडल दक्षिण मध्य रेलवे का एक बहुत ही महत्वपूर्ण मंडल है और दक्षिण मध्य रेलवे में छः मंडल हैं, उसमें Secunderabad मंडल एक है। और ये एक ऐसा मंडल है जो कि न केवल पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन बल्कि फ्रेट के लिए भी बहुत बहुत महत्वपूर्ण है। अगर हम फ्रेट की बात करते हैं तो Secunderabad मंडल देश में जितने मंडल हैं रेलवे के उसमें पांचवा स्थान रखता है माल लोडिंग के हिसाब से, और यात्रियों के नंबर के हिसाब से हम लोग पूरे देश में आठवें नंबर पर आते हैं। तो ये एक ऐसा एक यूनिक कॉम्बिनेशन है जो हम लोग दोनों freight as well as passenger को इक्वली हम लोग कैटर करते हैं। इस मंडल में हम लोग करीब करीब एक सौ इकहत्तर मेल एक्सप्रेस गाड़ियाँ, 51 पैसेंजर ट्रेन्स और छियासी एम एम टी एस गाड़ियों का संचालन डेली करते हैं। उसके अलावा जो हमारी ट्रेन ऑन डिमांड और जिनको हम स्पेशल ट्रेन्स बोलते हैं वो अलग से होती हैं।
इस मंडल में यात्रियों के अलावा हम लोग कोयला, सीमेंट और फूड ग्रेन, कंटेनर, ग्रेनाइट वो भी बहुत सारी चीज़ें लोड करते हैं। बट हमारी जो मेजर लोडिंग है वो होती है कोल की और सीमेंट की। सीमेंट लोडिंग में सिकंदराबाद मंडल देश में पहला मंडल है जिसमें सबसे ज़्यादा सीमेंट का लोडिंग होता है।
अरे वाह।
और अगर आप ओवरऑल पर्सपेक्टिव में देखें तो ये एक ऐसा यूनिक मंडल है जिसमें बहुत सारे महत्वपूर्ण स्टेशंस भी आते हैं जो यात्रियों के हिसाब से बहुत बहुत महत्वपूर्ण है। अब मैं इसके आगे चलूँगा, वंदे भारत के बारे में आपको थोड़ा सा बताना चाहूँगा।
जी।
वंदे भारत एक्सप्रेस की अगर आप इतिहास में जाएं तो पहली वंदे भारत एक्सप्रेस 15 फरवरी 2019 को माननीय प्रधानमंत्री जी द्वारा दिल्ली में इसका फ्लैग ऑफ किया गया था और ये पहली वंदे भारत चली थी नई दिल्ली से बनारस के बीच में।
जी। जी।
उस समय जो वर्जन था इसका that was Vande Bharat one.
One.
और वंदे भारत वन में दो ट्रेनें हम लोगों ने चलाई, जो एक दिल्ली से बनारस के लिए थी और दूसरी ट्रेन थी दिल्ली से श्री वैष्णो देवी धाम कटरा की तरफ के लिए।
जी।
ये दो ट्रेनें 2019 में चलाई गई। उसके बाद एक अगर आप बजट अभिभाषण में देखेंगे तो 2022 के बजट में माननीय फाइनेंस मिनिस्टर ने एक अनाउंसमेंट किया था 400 वंदे भारत एक्सप्रेस चलाने का।
जी। 400।
अगले तीन साल में 400 वंदे भारत एक्सप्रेस चलाने का लक्ष्य है। और उसमें माननीय प्रधानमंत्री जी का ये था कि हम 15 अगस्त 2023 तक हम 75, because एक 75 साल हमारे आज़ादी के हो रहे थे, तो 75 वंदे भारत एक्सप्रेस चलाने का लक्ष्य था।
फैंटास्टिक। जी। जी जी जी।
और उसी कड़ी में ये जो अभी वंदे भारत सिकंदराबाद से और विशाखापट्टनम के बीच में चली है, ये एक आठवीं वंदे भारत एक्सप्रेस है देश की।
जी। जी।
इस वंदे भारत का अगर मैं वर्जन की बात करूं, ये एडवांस वर्जन है, इसको हम बोलते हैं वंदे भारत वर्जन टू।
अच्छा। ओके।
और ये विशाखापट्टनम से सिकंदराबाद एंड सिकंदराबाद से विशाखापट्टनम के बीच में चलती है।
जी।
इसका फ्लैग ऑफ माननीय प्रधानमंत्री जी द्वारा वर्चुअल माध्यम से 15 जनवरी 2023 को इसका फ्लैग ऑफ किया गया।
जी। तेईस को, जी।
और ये एक ट्रेन है जिसमें बहुत सारी ऐसी विशेषताएं हैं जो कि हमारे जो पैसेंजर्स हैं, हमारे जो कस्टमर्स हैं, उनके लिए बहुत बहुत मायने रखती हैं।
जी। जी।
जैसे अगर मैं बात करूं वंदे भारत एक्सप्रेस में सेफ्टी फीचर्स के बारे में, क्योंकि सेफ्टी रेल ट्रांसपोर्टेशन में बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म। जी बिल्कुल।
तो सेफ्टी फीचर की बात करें तो इसमें भारत के द्वारा indigenously develop Kavach anti collision device लगाया गया है।
ओके।
ये एक ऐसी डिवाइस है जो दो ट्रेनें अगर आमने सामने से एक ही ट्रैक पर आ जाती हैं तो उनकी आपस में टक्कर ना हो, उसको सुनिश्चित करती है।
हम्म। अच्छा।
अगर ड्राइवर किसी वजह से ब्रेक नहीं लगा पाया, अलर्ट नहीं है, तो ब्रेकिंग अपने आप हो जाती है।
जी।
तो इस ट्रेन में वो प्रणाली लगाई गई है और इस प्रणाली का सबसे बड़ी स्पेशलिटी ये है कि ये देश में ही डेवलप की गई है।
ओह! फैंटास्टिक।
अगर इसका यूरोपियन वर्जन अगर हम देखें, इस जो यूरोपियन वर्जन है इस प्रणाली का, वो करीब करीब इससे ढाई गुना ज़्यादा महंगा है।
जी। ओह!
हमने 40 परसेंट कॉस्ट पे इसको देश में डेवलप किया है और Secunderabad मंडल में ये प्रणाली पहले से ही काम कर रही थी, इसको कवच, इस कवच सिस्टम को लगाया गया है वंदे भारत में।
जी। जी।
दूसरी अगर हम बात करें तो इसका राइड इंडेक्स बहुत अच्छा है। मतलब आप जब इसमें ट्रैवल करते हैं तो ऐसा लगता है कि ट्रेन बिल्कुल स्मूथली जैसे एक तैरती हुई जा रही है।
हम्म।
इसका सस्पेंशन सिस्टम जो होता है वो बहुत अच्छा है।
अरे वाह! जी।
इसका राइड इंडेक्स 3.5 है, जो एक बहुत ही उच्च स्तर का माना जाता है।
ओके। आमतौर पे कितना होता है मतलब ये?
नॉर्मली जो हमारे ट्रेनों का होता है that is around 2.5, इसका उससे ज़्यादा है।
ओह!
तो इसका सस्पेंशन सिस्टम होने अच्छा होने की वजह से इसकी जो राइड है बहुत अच्छी है।
ओके। ओके।
सेफ्टी फीचर की बात करें, एक जो अभी तक हमारी ट्रेनों में नहीं था, इसमें ऑटोमेटिक डोर क्लोज होते हैं।
जी।
मतलब नॉर्मल ट्रेन में आपने देखा होगा कि गाड़ी खड़ी होती है, चलती है, दरवाजे खुले रहते हैं।
जी, जी, जी।
इसमें मेट्रो की तरह है, अगर कोई एक दरवाज़ा भी खुला है तो ट्रेन नहीं चलेगी, तो डोर बंद होना ज़रूरी है, which is a very big safety feature for the passenger.
अच्छा। okay. safety feature, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो इसमें डोर क्लोज होते हैं। डोर क्लोज होने से पहले अनाउंसमेंट होता है, जिससे कोई पैसेंजर अगर एक्स्ट्रा कोई किसी को छोड़ने आया है, कुछ है, वो नीचे उतर सके, कोई पैसेंजर अगर बाहर है तो वो अंदर आ सके।
जी।
तो उस तरीके के इसमें फीचर्स दिए गए हैं। उसके अलावा इसमें सीसीटीवी कैमरा लगाए गए हैं।
ओह! फैंटास्टिक।
हर कोच में चार सीसीटीवी कैमरा है, जिससे पूरा एक सर्विलियंस रहता है और उसका आउटपुट जो हमारे ट्रेन मैनेजर होते हैं लास्ट कोच में, उनके पास आता रहता है।
जी। बिल्कुल। हुँ, हुँ। अच्छा।
तो वो ये देख सकते हैं कि सब कोच में सब चीज़ें सामान्य हैं कि नहीं।
जी।
अगर किसी भी कोच में उन्हें कुछ असामान्यता दिखती है तो एक्शन लिया जा सकता है। एक सेफ्टी फीचर की और बात करें तो इसमें फायर अलार्म है, स्मोक अलार्म जिसको बोलते हैं।
ओके। जी।
तो अगर कोई किसी तरीके का धुआं अगर किसी भी वजह से होगा तो इमीडिएटली अलार्म इसमें एक जनरेट होता है, जिससे सेफ्टी ऑफ ट्रेन ऑपरेशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है।
जी।
इसके अलावा ये हमारे जो डायरेक्ट सेफ्टी वाले फीचर्स हो गए, एक और फीचर इसमें दिया गया है जिसके माध्यम से हमारे यात्री ट्रेन मैनेजर से या ट्रेन के लोको पायलट से बात कर सकते हैं, जिसको हमने बोलते हैं passenger information and communication system.
जी। अच्छा।
It is a talk back button.
ये ये तो वन ऑफ इट्स काइंड है, I don't believe.
पहली बार लगाया गया है ये वंदे भारत एक्सप्रेस में।
जी।
अगर यात्री को कोई परेशानी है, बात करना चाहते हैं, तो he has to simply press a button, उधर से जब इंडिकेशन आएगा then he can communicate.
अच्छा।
तो ये तो बात हुई सेफ्टी की।
वेरी नाइस। जी।
इसके बाद बात करें अगर हम पैसेंजर कंफर्ट की, इसमें पैसेंजर कंफर्ट के लिए बहुत सारे ऐसे फीचर्स दिए गए हैं जिसकी वजह से इस ट्रेन में यात्रा करना अपने आप में एक यूनिक एक्सपीरियंस है।
जी।
जैसे मैं बताऊंगा इसमें कि इसकी सीटें इसकी सीटें बहुत ही आरामदायक, cushioned with push back arrangement दी गई हैं, बहुत अच्छी सीटें हैं।
अच्छा। जी। hmm अच्छा।
इसमें दूसरा एक बहुत अच्छा अरेंजमेंट हम लोगों ने दिया है कि नॉर्मल ट्रेन्स में आपने देखा होगा चार्जर्स जो होते हैं कोच की वॉल्स पे होते हैं, इसमें हमने सीट के साइड में दिया है नीचे, सो that अगर आप अपने लैपटॉप पे काम कर रहे हैं तो चार्जर आप यहीं से लगा के, बिल्कुल यस, इसको मतलब देखा गया है कि अगर क्या-क्या चीज़ों से लोगों को परेशानी होती है।
जी जी। अच्छा। जी। छोटी छोटी चीज़ें जो बहुत मायने रखती है वो सब अपने ध्यान में रखी है इसमें। वेरी नाइस।
अब जैसे अगर आप एक इधर सीट पे बैठते हैं और चार्जर दूर में है तो उसका तार सामने वाले पैसेंजर के सामने से आता है, जबकि इसमें वो प्रॉब्लम नहीं होगा।
जी। जी। <laughs> जी। जी।
प्लस इसमें यूएसबी पोर्ट दिया गया है, इसमें सी टाइप चार्जर दिया गया है, सो that passengers को किसी भी तरीके का प्रॉब्लम जब वो ट्रेवल करें तो इसमें ना हो।
अच्छा।
इसके अलावा एक बहुत अच्छा इसमें सिस्टम दिया गया है, GPS based passenger information system.
इम्प्रेसिव। Okay.
उसमें होता यह है कि जब ट्रेन चलती है तो ट्रेन की स्पीड क्या है, अगला आने वाला स्टेशन कितनी दूर में है, कितनी देर में आएगा, वो चीज़ें पूरी एक 32 इंच का डिस्प्ले दिया गया है, टीवी डिस्प्ले, उस पर ये चीज़ें continuous real time आती रहती है, तो उस, उसकी वजह से काफ़ी आराम रहता है।
अच्छा। अच्छा। real time information आती रहेगी। वाओ। जी।
एक नया फीचर इसमें पहली बार डाला गया है इंडियन रेलवेज में, जो नॉर्मली अभी तक नहीं होता था, वो है कि इसमें on board hotspot WiFi entertainment system भी दिया गया है, जिसको अभी हम लोग हम लोगों को एक्टिवेट करना है।
हम्म। oh. जी। जी जी।
Train is equipped with that system, उसके हिसाब से अब हमें वो कंटेंट लोड करना है।
जी। अच्छा।
But once it will be operationalised, it will be a unique experience for the passengers.
बिल्कुल बिल्कुल, एकदम जैसे फ्लाइट का एक्सपीरियंस है वो आपने ट्रेन में दे रखा है।
बिल्कुल, इस इसमें बेसिकली अब आ जाएगा कंटेंट ऑन डिमांड टाइप आ जाएगा, बस बहुत सारी चीज़ें चलेंगी, passengers can select the channel और अपने हिसाब से वो इस चीज़ को देख सकते हैं।
जी। अच्छा। वेरी इम्प्रेसिव। जी।
एक इसमें जो चीज़ लगाई गई है, जो जो नॉर्मली वॉशरूम्स को लेके हमारे कस्टमर्स की कई बार शिकायत रहती है कि सफाई नहीं होती है या उतने अच्छे नहीं है, तो इसमें पहली बार हम लोगों ने बायो टॉयलेट्स, वैक्यूम टॉयलेट्स लगाए हैं, जिससे हाइजीन का स्टैंडर्ड बहुत इम्प्रूव हो जाएगा।
जी। जी। ओके। जी जी।
और एक हम लोगों ने टॉयलेट्स के अंदर ऑर्डर कंट्रोल सिस्टम लगाया है, odour control system, जिससे कोई भी बैड स्मेल है या कुछ है, that can be controlled like after every usage because of that system, bad odour in that toilet will be controlled and it will not disturb the user as well as it will not go into the coach also.
Odour control system. Okay. Oh. Okay. Very nice. Ji.
Otherwise coach में भी थोड़ा लोगों को whenever the toilet door is opened it creates problem, तो वो वो समस्या का भी इससे समाधान मिल जाएगा।
जी जी। जी जी जी, बिल्कुल स्मेल आने लगती है। ji.
और इस तरीके से जो इसमें ओवरऑल अगर हम देखें, इसके अलावा एक हम लोगों ने कैटरिंग की फैसिलिटी बहुत अच्छी रखी है।
जी। ओके।
ऑल्दो हम लोग इससे पहले भी काफ़ी ट्रेनों में इन हाउस कैटरिंग करते थे, शताब्दी में, राजधानी में, बट इसमें कैटरिंग की क्वालिटी को इस तरीके से रखा गया है कि लोकल लोगों की जो फूडिंग हैबिट्स हैं उनको ध्यान में रखते हुए हम लोगों ने इसमें मेन्यू बनाया है।
केटरिंग होता है, जी। जी। हम्म। अच्छा।
और we serve breakfast, tea, lunch, high tea, dinner.
अरे वाह!
तो एक जो पैसेंजर जब ट्रैवल करता है आठ घंटे तो उसको किसी तरीके के बारे में सोचना नहीं है, हर चीज़ इन हाउस अवेलेबल है और टाइम टू टाइम इसमें हम लोग उसको सर्व करते हैं।
जी, जी। सोचना नहीं पड़ता। जी। जी। अमेज़िंग! इतना हर छोटी-छोटी चीज़ का ध्यान रखकर एक होलिस्टिक जो ट्रेन अभी बनाई है, चाहे वो स्पीड को लेके हो, चाहे वो सेफ्टी को लेके हो, चाहे वो खान-पान को लेके हो, I think हर चीज़ का इसमें बहुत ध्यान रखा गया है। तो अभी आप ये जो बता रहे थे कि अभी फ़ेज़ 1, फ़ेज़ 2 में जो आई हैं ये ट्रेन्स, जहाँ तक मुझे पता है ये सारी सिटिंग ट्रेन्स हैं, इसमें स्लीपर भी आना बाकी है। तो आगे का इसका क्या प्लान है, हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी का इसको लेकर क्या विज़न है, वो भी हमारे साथ एक बार शेयर करिए।
इसमें हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी का जो सबसे बड़ा विजन ये था मे, मेक इन इंडिया।
जी।
तो मेक इन इंडिया वाला जो प्रोग्राम है ये सारा जो चीज़ें उसी के तहत डेवलप हुई हैं।
ओके।
और इसमें जैसे हम अपना स्मार्टफोन देखते हैं तो स्मार्टफोन में भी हर छः महीने आठ महीने एक साल में एक नया वर्जन आता रहता है।
वर्जन आता है, जी।
ट्रेन का पहला वर्जन आया था वंदे भारत वन, जो हम लोगों ने 2019 में लॉन्च किया।
जी।
अभी जो ट्रेनें बन रही हैं 2022 में जो बनी है वो वंदे भारत टू है।
हम्म। ओके।
इसके बाद वंदे भारत तीन का भी ब्लूप्रिंट बन चुका है, उसके डिज़ाइन के ऑलरेडी कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड किए जा चुके हैं।
अच्छा। जी।
और जिस जो आपने बोला कि स्लीपर क्लास कब आएगा, तो वंदे भारत तीन में स्लीपर क्लास वाले कोचेज आएंगे, जिससे हम उन कोचेज़ को, उन ट्रेन्स को ओवरनाइट ट्रैवल में यूज़ कर सकें।
हम्म। अच्छा। जी, जी, बिल्कुल।
Because अभी कॉन्सेप्ट हम लोगों ने रखा है intercity, mostly travelling during day time, because these are all chair cars.
okay। ji. जी।
लेकिन वंदे भारत तीन में हमारा जो है स्लीपर क्लास कोचेज भी आ जाएंगे और अभी उसका एग्जैक्ट टाइमलाइन डिसाइड नहीं हुआ है, लेकिन मुझे लगता है 2024 के आसपास वो वंदे भारत तीन के भी हमारे मैन्युफैक्चरिंग इसमें शुरू हो जाएगी।
जी। ओके। जी।
इसके अलावा मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा जो इस ट्रेन को बाकी ट्रेनों से और इनफैक्ट अगर आप वर्ल्ड में भी इसकी पोजीशन देखें तो this is a unique train.
हम्म।
इसका एक्सेलरेशन टाइम बहुत फास्ट है।
अच्छा।
एक्सेलरेशन टाइम ये होता है कि गाड़ी बिल्कुल धीमे चल रही है और उसके बाद उसको टॉप स्पीड तक ले जाना है तो कितना टाइम लगता है।
हम्म। जी।
जैसे कार में भी आपने देखा होगा, तो this is one of the USP कि जैसे फरारी में हम बोलते हैं कि जब आप जीरो से सौ कितनी देर में पहुंचेगी, तो ये ट्रेन जीरो से सौ फिफ्टी टू सेकेंड में पहुंचती है।
करेक्ट, करेक्ट। अच्छा। ज़ीरो टू से सौ, हाँ, जी। ओह फैंटास्टिक।
वंदे भारत वन में ये टाइम था चौवन दशमलव पाँच सेकेंड, वंदे भारत टू में ये बावन सेकेंड है और जीरो से 160 पहुंचने के लिए इसको सिर्फ 140 सेकेंड्स लगता है, विच इज़ कंपेरेबल और even better than any train set available in the world.
अच्छा। वाह। है।
सारी इंडिजिनस है, हमारे भारतीय रेल के इंजीनियरों ने और देश के इंजीनियरों ने इसको मिल के डेवलप किया है। और ये एक जो माननीय प्रधानमंत्री जी का और माननीय हमारे रेल मंत्री जी हैं, उनका जो एक विजन था कि हमें अपने नॉलेज का, अपने ह्यूमन रिसोर्सेज का, अपने ब्रेन का फुल यूज़ करके एक ऐसी चीज़ डेवलप करनी है जो ना कि भारत में बल्कि वर्ल्ड में यूनिक हो।
जी। जी। जी।
और अभी हम लोगों का जो विजन जो माननीय प्रधानमंत्री जी का और माननीय रेल मंत्री का ये है कि ना केवल हम इसको भारत में चलाएंगे, इस टेक्नोलॉजी को हम एक्सपोर्ट करेंगे,
अमेजिंग। जी। अच्छा। <laughs>
because that will be a unique technology, क्योंकि इतने सारे फीचर वाली ट्रेन अभी वर्ल्ड में बहुत कम है।
जी। कम है।
तो इसको हम लोगों को बाद में हम लोगों का यह है कि इसको हम एक्सपोर्ट भी करेंगे।
फैंटास्टिक। मतलब इस माध्यम से तो मैं सलाम करना चाहूँगी मतलब रेलवेज़ के सारे इंजीनियर्स को और जो टेक्नीशियंस हैं, ऑफ कोर्स आपने ये टेक्नोलॉजी शायद आउटसोर्स भी की होगी इंडिजिनस जो हमारे लोकल वेंडर्स हैं, बट इतने बड़े स्केल पर, इतनी सेफ्टी के साथ, इतनी यूनिक फीचर्स के साथ ऐसी जो ट्रेन बनाई गई है, it is a it is a feather in our cap. मतलब एज एन इंडियन हमें बहुत प्राउड होना चाहिए कि हमारे देश में, हमारे देश के लोगों ने ऐसी एक चीज़ बनाई है। इस माध्यम से मैं ये भी चाहती हूँ, जैसे अभी न्यूज़ में भी हमने देखा है कि जो Secunderabad से विशाखापट्टनम जो ये ट्रेन फ्लैग ऑफ हुई थी, उसके बाद जब आई थी हमने काफ़ी डिस्टर्बिंग पिक्चर्स देखे थे मीडिया में कि भाई लोग गंदा कर रहे हैं, कूड़ा हमें बहुत दिखा। ये आ, मैं चाहती हूँ कि आप इतने सीनियर जो Divisional Railway Manager हैं, आप Secunderabad का इतना बड़ा डिवीज़न संभालते हैं, आपने तो फर्स्ट हैंड ये सब देखा है, तो अपने किसी आ, इतनी चहेती चीज़ को गंदा होते हुए देखना, I am sure आपको मतलब दुख दुख तो हुआ होगा। तो इस माध्यम से आप हमारी ऑडियंस को ये बताइए कि कितना ज़रूरी है कि हम देश की इस धरोहर को संभाल कर रखें, मेंटेन करके रखें, ताकि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड पे हम ये बता सकें कि इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ Vandhe Bharat Express हमने हमारे देश में बनाई है, ना कि बनाई है बल्कि उसे संभाल के भी रखी है।
बिल्कुल, ये जब हम लोगों ने इसका माननीय प्रधानमंत्री जी ने 15 जनवरी को इसका फ्लैग ऑफ किया और नेक्स्ट डे थोड़ा हम लोगों को ये महसूस हुआ कि इसमें जब ट्रेन वापस आई हमारे यहाँ Secunderabad में, तो इसमें काफ़ी चीज़ें थी कि जैसे हम लोग खाना सर्व करते हैं या पानी की बॉटल देते हैं, प्ला दो पेपर ग्लासेस देते हैं, तो जो बहुत सारा चीज़ें इधर उधर पड़ी हुई थी।
जी। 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 जी।
और इसमें होता यह है कि ट्रेन विशाखापट्टनम से जब Secunderabad आती है तो Secunderabad में इसका स्टॉपेज सिर्फ 45 मिनट का है।
जी।
उसी 45 मिनट में हमें इस ट्रेन को तैयार करके यात्रियों को बैठा के 1100-1200 यात्रियों को बैठा के और ट्रेन को रवाना करना होता है।
अच्छा।
तो ये हमारे लिए एक चैलेंज था कि 45 मिनट में ये सब कैसे करें, 16 कोचेज सफाई करना और फिर लोगों को बैठाना, तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज था।
जिसमें 16 कोचेज़ हैं, 16 कोचेज़ की सफाई, बोर्डिंग, हाँ। जी।
लेकिन हम लोगों ने इसमें डेलिबरेट किया और हमने अपने स्टेक होल्डर्स को भी कांटेक्ट किया, जो कि एक रेगुलर एक्सरसाइज है।
जी। जी।
हम लोग अभी भी उनको अपने अलग अलग माध्यम से, और आप जैसे आज मैं आपके साथ उपस्थित हूँ यहाँ पर, आपके माध्यम से भी मैं ये अपने सभी पैसेंजर्स को, कस्टमर्स को ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि जब भी आप वंदे भारत में या किसी भी ट्रेन में चलें तो ट्रेन में सफाई का ध्यान ज़रूर रखें, क्योंकि ये प्राइमरली हमारी जिम्मेदारी है, लेकिन अगर हमारे पैसेंजर्स का, हमारे यूजर्स का इसमें सहयोग होगा तो इसको हमें पूरा करने में बहुत आसानी होगी।
जी। जी। बिल्कुल। जी। बिल्कुल, एब्सोल्युटली।
और इसमें हमने फिर डेलिब्रेशन के बाद एक बहुत यूनिक तरीका निकाला। हमने सोचा कि फ़्लाइट में लोग कैसे सफाई रखते हैं, तो तो फ्लाइट में आपने अगर देखा होगा कि whenever they serve anything, flight attendant serve anything to the passenger, उसके बाद 15-20 मिनट बाद they come with a plastic bag और सारा ट्रैश इकट्ठा करते हैं।
जी, ट्रू। जी। जी। ट्रू।
वही चीज़, वही प्रैक्टिस हम लोगों ने वंदे भारत में शुरू की है और मुझे बहुत खुशी है कि अब जो ट्रेन चल रही है उसमें ये सिस्टम बहुत अच्छी तरीके से लागू हो गया है।
जी। अच्छा।
और अब जब ट्रेन Secunderabad आती है या विशाखापट्टनम पहुंचती है तो ट्रेन बहुत साफ कंडीशन में होती है, क्योंकि हर after serving of every meal हमारे जो अटेंडेंट्स हैं जो खाना सर्व करते हैं, they go to individual passenger और वहाँ से plastic bag, plastic bottles, paper glasses, aluminium foils, वो सारा इकट्ठा करके उसको रियल टाइम बेसिस पे हर स्टॉपेज स्टेशन पे डिस्पोज ऑफ करते रहते हैं।
अच्छा। जी। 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 अच्छा।
तो मुझे उम्मीद है कि ये सक्सेसफुली अभी इम्प्लीमेंट हो गया है और ये कंटिन्यू करेगा। लेकिन जैसा आपका कहना है कि सफाई एक दिन की या एक बार की चीज़ नहीं है, ये एक थॉट प्रोसेस है, डेली का होना है, हर मिनट होना है।
बिल्कुल, वो एक थॉट प्रोसेस है, एक माइंडसेट है। जी। जी। जी।
तो मुझे उम्मीद है कि ये प्रोसेस अच्छे से चलेगा और हम जो वंदे भारत में जो हमारा सफाई का स्टैंडर्ड है, ये हमारा एक एक अपना अपने आप से एक कमिटमेंट है और एक हमारा टारगेट भी है कि इस ट्रेन में जो सफाई का स्टैंडर्ड है that will be kept to the highest standard, so that passenger में when he will travel he will have a very delightful experience.
जी। जी। अमेजिंग। जी।
Passenger एक एक होता है पैसेंजर सेटिस्फेक्शन और एक होता है पैसेंजर डिलाइट।
जी। डिलाइट।
तो हमारा इसमें उद्देश्य यह है कि जब यात्री इसमें यात्रा करे तो खुश होके जाए, उसे लगे कि एक अच्छी जगह यात्रा की है उसने।
जी, बिल्कुल। जी, जी।
तो मुझे उम्मीद है कि हमारे जो कस्टमर्स हैं, हमारे जो यात्री हैं, उनके सहयोग से हम अपने इस एम को पूरा करने में ज़रूर सफल होंगे।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल। अ, इसी डिलाइटफुल स्टेटमेंट को ध्यान में रखते हुए मैं चाहूँगी कि हम एक छोटा सा ब्रेक लें। हम ब्रेक लेके अभी वापस आते हैं। हम बहुत ही एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में बात कर रहे हैं, वंदे भारत एक्सप्रेस। आगे इसका क्या प्लान है, आगे और कई स्टेशन से हम किस तरह से जुड़ेंगे, Secunderabad डिवीज़न को हम किस तरह से नेक्स्ट लेवल तक लेकर जाएंगे, ये हम सुन रहे हैं Abhay Kumar Guptha जी से। कहीं मत जाइएगा।
आ, सारा डिवीज़न उनके अंडर है। वो हमसे बात कर रहे थे वंदे भारत एक्सप्रेस के बारे में, सिकंदराबाद डिवीज़न के ट्रैफिक के बारे में, वंदे भारत एक्सप्रेस से रिलेटेड एक्साइटमेंट के बारे में, उसकी सेफ्टी फीचर्स, स्पीड और हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी का जो विजन है वंदे भारत को लेकर, उसके बारे में अब अभी हम बात कर रहे थे। काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें उन्होंने बताई हैं हमें। इसी कॉन्वर्जेशन को कंटिन्यू करते हैं Abhay Kumar Guptha जी से। सर, आप हमें बता रहे थे वंदे भारत एक्सप्रेस के बारे में। ऑफ कोर्स ट्रेन में काफ़ी फीचर्स हैं, train one of its kind है, ना जिसकी इंडिया में इंटरनेशनल स्तर पर भी हम काफ़ी इसको रिकग्नाइज करवाने की कोशिश कर रहे हैं। सर, ये हो गई बात ट्रेन के बारे में। ट्रेन तक पहुंचने के लिए जो हमारे प्लेटफॉर्म्स पे कंजेशन है, जो पैसेंजर को दिक्कत होती है शायद स्टेशंस पर इन टर्म्स ऑफ लिफ्ट हो गया या फिर जब सामान हम खींच के लेके जाते हैं, तो प्लेटफॉर्म की जो एमिनिटीज़ हैं, प्लेटफॉर्म की जो फैसिलिटीज़ हैं, हमारे प्लेटफॉर्म डेवलपमेंट को लेकर I think Secunderabad division भी काफ़ी अच्छा काम कर रहा है। हमने काफ़ी सारे चेंजेस भी देखे हैं स्टेशंस पर। बट आप आप क्योंकि इस मतलब उस लेवल पे, ग्राउंड लेवल पे आप काम कर रहे हैं, तो हमें डिटेल में बताइए सर कि ट्रेन तक कस्टमर को पहुंचाने में क्या-क्या सुविधाएं अभी उनके पास उपलब्ध हैं।
जी बिल्कुल, इसमें other than Vande Bharat train, जो आपने बहुत ही सही बात बोली है कि स्टेशंस के बारे में, स्टेशन के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा कि माननीय प्रधानमंत्री जी और माननीय रेल मंत्री जी दोनों का ही एक ये विजन था कि भारत में हमारे जो भारतीय रेल में जो हमारे स्टेशन स्टेशंस हैं उनका स्वरूप कैसे बदला जाए।
जी। जी। जी।
और इस स्वरूप को बदलने के लिए एक बहुत ही एम्बिशियस प्रोजेक्ट टेकअप किया गया, that is modernisation of railway stations का, या जिसको हम लोग कई बार बोलते हैं स्टेशन रीडेवलपमेंट का।
ओके। जी।
और ये प्रोजेक्ट इस हिसाब से बनाया गया कि हमारे जो महत्वपूर्ण स्टेशंस हैं उनको हम लोग कैसे बदलाव ला सकते हैं, और बदलाव भी केवल कॉस्मेटिक बदलाव नहीं, ऐसे बदलाव जिससे जो फंक्शनल, जो जैसे एक पैसेंजर आता है तो उसको कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए, उस तरीके के बदलाव।
जी। फंक्शनल बदलाव। जी। जी।
और उसके तहत करीब 400 स्टेशंस को आइडेंटिफाई किया गया कि इनको जो महत्वपूर्ण स्टेशन थे कि इनमें हम उन बदलाव को लाएं।
जी।
और मैं आपको बताना चाहूँगा कि उन सभी 400 स्टेशनों पे उनके प्लान्स वगैरह रीडेवलपमेंट के कैसे बनाए जाएं, कैसे फैसिलिटीज़ को डिज़ाइन किया जाए सो that passengers को मैक्सिमम कंफर्ट मिल सके।
जी।
और आज की डेट में करीब करीब 40 स्टेशनों पर फिजिकली काम शुरू हो चुका है, जिसमें दक्षिण मध्य रेलवे के भी तीन स्टेशन हैं, Tirupati, Nellore and Secunderabad railway station.
ओके। जी। अच्छा।
अगर अब मैं Secunderabad रेलवे स्टेशन की बात करूं, जो कि मेरे क्षेत्र में आता है, ये एक पूरा रीडेवलपमेंट मॉडर्नाइजेशन का प्रोग्राम है जिसमें पूरे स्टेशन को एक नई तर्ज पे डेवलप किया जा रहा है।
जी, Very nice.
और इसमें करीब करीब 720 करोड़ का रुपए का इन्वेस्टमेंट है।
वाह।
और जो यूनिक चीज़ इसमें यह है, जो पहली बार हम लोगों के स्टेशन प्लानिंग में आई है, सेग्रीगेशन ऑफ पैसेंजर्स की।
जी, अच्छा।
आपने देखा होगा जब आप एयरपोर्ट पे जाते हैं तो अराइवल वाले पैसेंजर्स एक अलग गेट से निकलते हैं और डिपार्चर वाले जो पैसेंजर होते हैं वो अलग गेट से एंटर करते हैं और उनकी कहीं मिक्सिंग नहीं होती है।
ओ, बिल्कुल। जी।
हमारे नई प्लानिंग में हमने यही रखा है। जैसे मैं अगर Secunderabad स्टेशन की बात करूं तो हमारे हम लोगों ने स्टेशन के दोनों side, north side and south side, उसको पूरा हम लोग नया बना रहे हैं with a air concourse.
जी, हम्म, अच्छा।
Air concourse का कॉन्सेप्ट ये है कि पूरा सारे ट्रैक्स, सारे प्लेटफॉर्म्स के ऊपर कवर करते हुए 108 मीटर चौड़ा और 130 मीटर लंबा पूरा एक कॉन्कोर्स डेवलप किया जाएगा जो कि ऊपर में होगा।
हम्म, अच्छा।
ऊपर मीन्स प्लेटफॉर्म लेवल से 9 मीटर ऊपर होगा वो, और उसके ऊपर एक और कॉन्कोर्स आएगा जो कि 15 मीटर ऊंचाई पे होगा।
ओके। ओके। अच्छा।
और कॉन्सेप्ट ये रहेगा कि जो डिपार्चर पैसेंजर है वो स्टेशन पर आएगा और उसको हम सीधा एस्केलेटर और लिफ्ट के माध्यम से एयर कॉन्कोर्स पे ले जाएंगे।
जी, ओके।
वो एयर कॉन्कोर्स में जाके बैठेगा। आप you can imagine कि हर एयर कॉन्कोर्स करीब करीब 15,000 स्क्वायर मीटर एरिया है। उसमें 15,000 स्क्वायर मीटर एरिया हम लोगों ने रखा है।
वाह। जी।
वहाँ पे सिटिंग एरिया होंगे, वहाँ पे टी जैसे हमारे अलग अलग चीज़ों के लिए खाने पीने के स्टॉल होंगे, कोई शॉपिंग एरिया भी होगा।
जी, जी। अच्छा।
पैसेंजर जाएगा वहाँ आराम से बैठेगा और when the train is about to come, वो जिस प्लेटफॉर्म पे जाना है एस्केलेटर या लिफ्ट के माध्यम से सीधा उतर सकता है।
जी, अच्छा।
तो उसको ये पहले से हड़बड़ी करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है।
हाँ,
आराम से करीब करीब हम लोग 30 लिफ्ट और 30 एस्केलेटर इसमें लगाएंगे Secunderabad स्टेशन पर, और पूरे प्लेटफॉर्म एंड ट्रैक्स पूरे कवर होंगे।
फैंटास्टिक। जी।
Everything will be fully covered. और जो हम लोगों ने इसमें इसका जो प्लान बनाया है, जिसको माननीय रेल मंत्री जी ने खुद देख के अप्रूव किया है, ये एक यूनिक डिज़ाइन है जो अभी जब बनेगा, अभी हम लोगों ने उसके फोटोग्राफ वगैरह भी हम लोगों ने डिस्प्ले किए हैं।
जी। अच्छा। जी। जी।
ये एकदम यूनिक डिज़ाइन होगा जिसमें करीब करीब 21 मीटर ऊंची रूफ होगी और एयर सर्कुलेशन हर चीज़ बहुत बढ़िया होगी इसमें।
क्या बात है।
जो अराइवल पैसेंजर्स हैं वो प्लेटफॉर्म पे उतरने के बाद उनको हम बेसमेंट में ले जाएंगे और जो अराइवल कॉन्कोर्स है वो बेसमेंट में होगा।
अच्छा। जी।
मतलब आप सपोज बाहर से आई हैं, आपकी गाड़ी आपको लेने आई है तो वो बेसमेंट में जाएगी।
जी। जैसे आज भी एयरपोर्ट पे होता है कि डिपार्चर का पैसेंजर ऊपर से जाता है, हाँ ये नीचे से।
यस, अलग अलग, हाँ ये नीचे, तो इसमें गाड़ी आएगी, वहाँ से पिकअप करेगी, चली जाएगी।
जी।
Then हम लोग दोनों साइड में बहुत बड़ी बड़ी पार्किंग डेवलप कर रहे हैं।
Okay.
Platform number one side में we are having a multi level car parking of five floors and platform number ten side में we are having car parking of minus one and minus two.
अच्छा। oh!
Okay.
Combined capacity will be about 600 cars can be parked in these two other than two wheelers. Then उसके अलावा ये सारा हो जाएगा, then पूरा एक्सेस कंट्रोल्ड होगा।
जी।
You can't enter the station just like that.
अच्छा।
आपके पास वैलिड टिकट होना चाहिए। वैलिड टिकट होगा then only it will be like bar code reader से करके and then the you will get the access inside.
My God. <laughs>
तो ये एक, एक बार ये जब सब पूरा डेवलप हो जाएगा तो एक जब कस्टमर हमारा या पैसेंजर जब आएगा स्टेशन पे तो वो एक एक्सपीरियंस डिफरेंट होगा।
जी।
इवन अगर उसको वेट भी करना है, there will be lounges on the line of airports, paid lounges where he can sit, he can pass time, he can have tea, coffee or some snacks.
बिल्कुल। okay. अच्छा। Ji.
And जो हम दूसरे लेवल का जो एयर कॉन्कोर्स डेवलप कर रहे हैं that will be open for general public.
अच्छा।
वहाँ पर हम लोग cafeteria and other entertainment zone जहाँ पे कोई भी आके आ सकता है।
ये सोचने में ही इतना सरियल लग रहा है कि ऐसा मतलब हमारे देश में, हमारे खुद के शहर में, सिकंदराबाद में ये होने वाला है।
यस, बिल्कुल ऑलरेडी काम शुरू हो चुका है।
ये अच्छा।
इसका, इसका जो टारगेट रखा गया है अक्टूबर 2025 में पूरा करने का।
फैंटास्टिक। मतलब ये तो समय देखते-देखते निकल जाएगा, बट सोचने में भी ऐसा लग रहा है कि हमारे शहर में इतनी बड़ी चीज़, हमारी जो सरकार है, हमारी जो रेलवेज़ है, इतना कस्टमर डिलाइट के लिए, कस्टमर एक्सपीरियंस के लिए जो इतना यूनिक प्रोजेक्ट करने जा रही है, I think it's fantastic.
यस।
हम सब तो, मैं तो, मुझे तो सुन के बहुत एक्साइटमेंट हो रहा है। मैं चाहती हूँ कि ये एक्साइटमेंट, ये इन्वॉल्वमेंट हमारी इस ऑडियंस से जो आज हमारे साथ ये प्रोग्राम के माध्यम से जुड़े हैं, वह भी इसे देखें, समझें, अंडरस्टैंड करें, अप्रिशिएट करें कि हमारे देश ने, हमारी सिकंदराबाद डिवीज़न के जो मैनेजर हैं Abhay Kumar Guptha जी, जो यहाँ पे आए हैं, उनकी टीम के साथ ये जो इतना बड़ा प्रोजेक्ट करने आज जा रहे हैं, उसे हम पूरी तरह से सपोर्ट करें, मेंटेन करें और उसे अप्रिशिएट करके अपने देश की इस धरोहर को हम संभाल कर रखें। सॉरी, आप कंटिन्यू करिए, मैं अपनी शायद भावनाओं में बह गई।
हम्म। और ये तो बात हुई सिकंदराबाद स्टेशन की।
जी।
अब माननीय रेल मंत्री ने उसके एक कदम और जा आगे जाके एक उन्होंने स्टेप लिया है। उन्होंने कहा कि हमारे कि क्यों केवल बड़े स्टेशनों पर ही लोगों को ऐसा वो मिले एक्सपीरियंस, छोटे स्टेशनों पर भी ऐसा एक्सपीरियंस मिलना चाहिए।
जी। श्योर।
तो हमने सिकंदराबाद, हैदराबाद, बेगमपेट, ये तो इसमें तो मेजर रीडेवलपमेंट होगा जिसमें से सिकंदराबाद में कार्य शुरू हो चुका है और हैदराबाद और बेगमपेट के प्लान रेडी हो रहे हैं।
जी। जी। ओके।
इसके अलावा 20 स्टेशन हमने अपनी मंडल में और आइडेंटिफाई किए हैं जिनको नाम दिया गया है Amrit Bharat station scheme.
अच्छा।
Amrit Bharat station scheme का कॉन्सेप्ट, बेसिक कॉन्सेप्ट ये है कि जितने हमारे बड़े स्टेशंस हैं आफ्टर these three stations, उनका हम लोग मास्टर प्लान डेवलप कर रहे हैं।
जी। ओके।
मास्टर प्लान जैसा आप समझती है कि हम आज से 50 साल आगे की प्लानिंग लेके चलेंगे कि सपोज मेरा वारंगल स्टेशन है या लिंगमपल्ली स्टेशन है, तो आज से 50 साल बाद इसकी क्या रिक्वायरमेंट होंगी, तो उसके हिसाब से मैं स्टेशन का एक ब्लूप्रिंट बना लूँगा और उसको मैं फेजेस में डिवाइड करूँगा, क्योंकि 50 साल बाद की जो रिक्वायरमेंट है वो इमीडिएटली वो फैसिलिटी आज नहीं चाहिए।
अच्छा। जी। जी। ओके। ओके। नहीं, हाँ।
तो मैं क्या करूँगा, फेज़ वन में वो चीज़ें करूँगा जो इमीडिएटली चाहिए, फिर फेज़ टू, फेज़ थ्री, धीमे धीमे हम इसको कर सकते हैं।
ओके। जी।
लेकिन कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो हम फेज़ वन में ही करेंगे। जैसे एक हमने डिसीजन लिया है कि जितने भी ये बड़े स्टेशन हैं सब पे लिफ्ट होना चाहिए, जहाँ पर एस्केलेटर की रिक्वायरमेंट है एस्केलेटर होने चाहिए, कवर्ड प्लेटफॉर्म्स होने चाहिए, अच्छा सिटिंग एरिया, वीआईपी लाउंज, इस तरीके की चीज़ें।
ओके। जी। ओके। जी।
तो अमृत भारत स्टेशन स्कीम में हम लोग 20 नए स्टेशन डेवलप कर रहे हैं, जिनमें हम करीब करीब 15 से 20 करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट करेंगे हर स्टेशन पर, और उनको एक ऐसे लेवल पर लाएंगे, फसाड आपको एक अच्छा दिखाई देगा।
अच्छा। अच्छा।
नहीं तो कई बार लगता है कि स्टेशन थोड़े फीके फीके लोगों को एक लगता है।
जी। जी, जी।
लोकल आर्किटेक्चर के हिसाब से वहाँ की जो लोकल चीज़ें हैं उनको हम उसमें डालेंगे फसाड में, सो that अगर आप उस स्टेशन पे पहुँचते हैं तो आपको लगेगा कि हाँ इससे कुछ कोरिलेशन है।
अच्छा, ओके। कर सकते, जी।
तो उन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ऑलरेडी इनके कंसल्टेंट हम लोग फाइनल कर रहे हैं जल्दी, और हम लोगों को जो लक्ष्य ये दिया गया है कि अगले 12 से 14 महीने में ये सारे स्टेशन हम लोगों को रीडेवलप करने हैं, अमृत भारत स्टेशन का काम ख़त्म करना है।
जी, जी। जी। अच्छा, का, काम खत्म करना है। ओह!
एक्चुअली अभी जो माननीय प्रधानमंत्री जी का और माननीय रेल मंत्री का लक्ष्य यही है कि कोई भी स्कीम केवल पेपर पे नहीं रहनी चाहिए, जो भी आप प्लान करें उसका एक टारगेट होना चाहिए।
जी। अच्छा। जी। जी।
ये नहीं कि पेपर पे बन गया और फिर कुछ हो नहीं रहा है। तो स्कीम जो भी बनती है उसका लक्ष्य, उसका टारगेट डिसाइड हो जाता है कि ये बनने के बाद इस तारीख तक, इस समय तक इसको करेंगे। तो ये 12 से 14 महीने के अंदर ये भी हम लोग करेंगे इसमें।
जी। तो आप हमें और भी चीज़ों के बारे में बता रहे थे, जैसे दूसरे भी प्लेटफॉर्म्स हैं, दूसरे जो लाइन्स है, I think Cherlapally station हो गया, उसके बारे में भी हमें बताइए।
यस, एक्चुअली चरलापल्ली, जैसा आपको मालूम है, Cherlapally is a satellite railway station of Secunderabad railway station.
ji.
It is very well part of the city.
जी।
लेकिन चरलापल्ली अभी तक एक छोटा एक स्टेशन जैसे हमारे होते हैं उस तरीके से था, लेकिन सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन अब हमारा काफ़ी बिजी रेलवे स्टेशन हो चुका है।
जी, जी।
और वहाँ पर हम जब भी कोई नई ट्रेन चलाने की बात आती है या कुछ आता है तो वो एक थोड़ा सा हमारे लिए कंस्ट्रेंट हो जाता है।
जी।
तो हम इससे पहले हम लोगों ने एक लिंगमपल्ली में एक सैटेलाइट टर्मिनल डेवलप किया था जो बहुत अच्छे से चल रहा है।
जी। जी।
उसके बाद एक हमें ज़रूरत महसूस हुई कि एक स्टेशन हमें और डेवलप करना पड़ेगा।
जी।
तो चरलापल्ली में करीब करीब हम लोग 300 करोड़ की लागत से एक पूरा नया पैसेंजर सैटेलाइट टर्मिनल डेवलप कर रहे हैं, जिसमें पांच नए प्लेटफॉर्म्स हम लोग बना रहे हैं, बन चुके हैं प्लेटफॉर्म्स।
ओह! जी। हम्म।
चार मेंटेनेंस लाइंस होती हैं जिनको हम पिट लाइंस बोलते हैं या वॉशिंग लाइंस बोलते हैं, जहाँ पे हमारे पैसेंजर ट्रेन्स के रेक्स जो हैं मेंटेन होते हैं।
जी जी। ओके।
तो चार हम लोगों ने वॉशिंग लाइंस बनाई हैं वहाँ पर, वो भी बन के तैयार हो चुकी हैं।
जी। अच्छा।
और just for a layman purpose एक वॉशिंग लाइन में करीब हम तीन रेक आराम से मेंटेन कर सकते हैं।
ओह! तो बारह।
तो हमने एक बारह नई ट्रेन चला सकते हैं डेली ट्रेन्स चर्लापल्ली से, ये कैपेसिटी हम लोगों ने वहाँ डेवलप की है।
जी। अच्छा। फैंटास्टिक।
अब वहाँ पर नई टर्मिनल बिल्डिंग जो कि I think बहुत एक सुंदर बिल्डिंग हम लोगों ने डिजाइन की है, it will be a totally modern station building with all facilities, वो उसका कार्य जारी है और उसको कमीशनिंग, चर्लापल्ली को कमीशनिंग करने का लक्ष्य रखा गया है दिसंबर 2023 में।
अच्छा। अच्छा।
दो, दिसंबर 2023 में चर्लापल्ली एक नया टर्मिनल पूरी तरीके से कमीशन हो जाएगा।
फैंटास्टिक। दो चीज़ें होंगी, एक तो जो Secunderabad स्टेशन पे प्रेशर है वो वो कम हो जाएगा, चर्लापल्ली उस साइड से आने वाला जो सारा पैसेंजर बेस है वो वहाँ से भी अपनी ट्रेन ले सकता है।
यस,
सेकेंडली, ये जो काम अभी Secunderabad स्टेशन पे आपने चालू किया है रीडेवलपमेंट का, उसकी वजह से जो थोड़ा बहुत भी इनकन्वीनियंस हो कस्टमर को, पैसेंजर को, वो उसका प्रेशर आप चर्लापल्ली पे, एंड एक नई बिल्डिंग को आप इतना केपेबल बना रहे हैं कि वो अपनी ट्रैफिक को उस उस एरिया में आप डाइवर्ट कर सकें।
हम्म, Driver,
I think this is a beautiful thought process. बहुत ही काम सिस्टमेटिकली हो रहा है, ऐसे नहीं कि हैफजार्ड कि भाई करना है तो हम कर रहे हैं, बहुत सिस्टमेटिक डेवलपमेंट हो रहा है।
यस,
It is amazing to see कि आज हमारे देश में इतनी इंडिजिनस टेक्नोलॉजी को यूज़ करके हमारी जो ब्रेन पावर जिसको बोलते हैं उसका इतना सदुपयोग, इतना सुपर्ब तरीके से उसका जो उपयोग हो रहा है, I think ये देश को ज़रूर नेक्स्ट लेवल पे लेके जाएगा, रेलवेज़ को ज़रूर नेक्स्ट लेवल पे लेके जाएगा। सर, Vandhe Bharat Express पर वापस आते हैं जो कि करंटली हमारा फेवरेट टॉपिक है।
यस,
<laughs> इसकी जो फीचर्स के बारे में आप बता रहे थे, इसके आसपास, इसके अराउंड इतना एक्साइटमेंट है।
हम्म,
जब ये पहली बार फ्लैग ऑफ हुई थी, मीडिया अटेंशन, इनफैक्ट एक पैसेंजर शायद उसमें अटक भी गया था because doors क्लोज हो गए थे, वो सेल्फी लेने के लिए चढ़ गया था अंदर।
हाँ, हाँ,
तो इस एक्साइटमेंट को और इस फर्वर को किस तरह से मेंटेन कर रहे हैं, किस तरह से इसको आप you know Vande Bharat Express के अराउंड जो फील गुड फैक्टर है उसके बारे में हमें थोड़ा सा बताइए।
इस पे वंदे भारत में का जो मेंटेनेंस का भी सिस्टम पूरा हम लोगों ने अलग से बनाया है।
जी।
इसको जहाँ पर हम लोग पिट लाइन में मेंटेन करेंगे, इसकी सफाई, ऑन बोर्ड हाउसकीपिंग सर्विसेज, उसके हम लोगों ने स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट्स भी दिए हैं।
जी। जी जी। जी।
इसके अलावा अगर आप इसमें जब ट्रैवल करेंगे, because जो चीज़ मैं आप बताने जा रहा हूँ वो केवल जब आप ट्रैवल करेंगे तब फील हो सकती है।
जी।
इसका जो साउंड प्रूफिंग बहुत डिफरेंट लेवल का है।
अच्छा।
इसमें जब आप ट्रैवल करते हैं तो आपको बाहर का कोई साउंड नहीं आता है। It is sound proofing is very very effective.
oh!
और बल्कि काफ़ी पैसेंजर्स का ऐसा फीडबैक है कि इसमें जो नॉइज़ का लेवल है it is even less than the aircraft.
हम्म। Oh Really?
या Aircraft में जितना नॉइज़ आता है अंदर में, उससे बहुत कम आता है।
जी।
तो साउंड प्रूफिंग बहुत अच्छी की गई है। जिस इसका सबसे बड़ा फ़ायदा क्या होता है कि साउंड प्रूफिंग अगर अच्छी होती है तो आपको फटीग कम होता है, थकान कम होती है, क्योंकि अगर आप कंटिन्यूसली शोर सुनते रहते हैं तो थकान होती है।
Very good. जी। जी, जी, जी।
तो ये एकदम अलग लेवल का है।
जी।
दूसरे सारे कोचेस हम बोलते हैं वेस्टिब्यूल पोर्शन एक होता है जहाँ से आप एक कोच से दूसरे कोच में जा सकते हैं।
ओके। जी, जी।
तो इसमें पहली बार इंडियन रेलवेज में हम लोगों ने जो वेस्टिब्यूल बनाए हैं they are closed.
hmm, Okay.
Otherwise आप नॉर्मल ट्रेन में जाते हैं तो आपको जब क्रॉस करते हैं तो you see the open portion.
हाँ, Correct.
इसमें they are completely closed. आप जब जाते हैं एक कोच से दूसरे कोच में तो it is like a normal walking, you can travel from one end to another like a normal walking.
ओके। oh! अच्छा।
Vestibules are totally sealed and closed.
Fantastic.
बाकी जो आपने इश्यूज उठाए सफाई को लेके या हाउसकीपिंग को लेके, हम लोगों ने बहुत इसमें एफर्ट करके एजेंसीज लगाई हैं, उसका हम लोग सिस्टम बना रहे हैं, उसकी मॉनिटरिंग भी हो रही है।
जी।
लेकिन जैसा मेरा कहना है कि ये एक दिन की चीज़ नहीं है, ये डेली की हर सर्विस में हम लोगों को बहुत अलर्ट रहना पड़ेगा।
जी। जी।
और मुझे लगता है कि जिस तरीके से हमको रिस्पॉन्स मिल रहा है अपने यात्रियों का, अपने पैसेंजर्स का, कस्टमर्स का, और जो एक अटैचमेंट है इस ट्रेन के साथ, मुझे लगता है उनका सहयोग रहेगा तो इसकी मेंटेनेंस वगैरह हम लोग बहुत एक अलग ढंग से, एक अलग लेवल की मेंटेनेंस इसमें कर पाएंगे।
जी। जी, जी, बिल्कुल। एब्सोल्युटली। अभी जैसे हमारे प्रधानमंत्री का भी विजन रहा है वंदे भारत को लेकर, मेक इन इंडिया, जो हम सारा भी कॉन्ट्रैक्ट्स वगैरह भी दे रहे हैं, चाहे वो वंदे भारत के पार्ट्स क्यों ना हो, उसकी छोटी-छोटी व्हील्स हो या कोई भी, I am sure there are millions of parts जो इसमें यूज़ हुए हैं, सारा कुछ हमारे लोकल वेंडर्स और जो इंडिजिनस जिनको हम बोलते हैं वेंडर्स से बनाया गया है। तो इससे ये ना कि ऑफ कोर्स हमारी लोकल इकोनॉमी को भी बूस्ट देता है, बल्कि बहुत कॉस्ट इफेक्टिव भी रहा है। इसके बारे में हमें बताइए कि किस तरह से हमने इस टेक्नोलॉजी को लेकर आज हमारे रिसोर्सेज में भी एक जो बचत की है, उसके बारे में भी बताइए।
एक तो जो जितनी भी वंदे भारत एक्सप्रेस अभी तक बन रही हैं वो सारी की सारी हमारी इन हाउस, हमारा एक इंटीग्रल कोच फैक्ट्री है रेलवे की चेन्नई में, तो ये सारी वंदे भारत एक्सप्रेस उसमें बन रही हैं।
जी, जी। ओके। ओके।
लेकिन अब धीमे धीमे करके, because technology हमारी है, अब हम उस टेक्नोलॉजी के हिसाब से आउटसोर्सिंग भी कर रहे हैं, क्योंकि टारगेट हमारा 400 ट्रेनों का है अगले 3 साल में, तो एक जगह रख करके हम नहीं बना पाएंगे।
जी। जी। जी।
लेकिन ओवरऑल अगर एक ट्रेन सेट की टेक्नोलॉजी की बात करें तो इसमें जितनी भी टेक्नोलॉजी है, चाहे इसकी ट्रैक्शन मोटर्स हों, चाहे उसकी बोगी हो, उसके व्हील हो, उसका सस्पेंशन सिस्टम हो, ये सारा का सारा हम लोगों ने इंडिजिनियसली डेवलप करके इंडिजिनस प्रोडक्शन हो रहा है, except some proportion, some parts we always take from outside, but we can say कि majority of this train is indigenous.
जी। ओके। ग्रेट। ji. Ji.
और क्योंकि हमारी अपनी फैक्ट्री में बन रही है तो हम लोग इसमें बहुत सारे एक्सपेरिमेंट भी कर रहे हैं और इसमें हम लोग टेक्नोलॉजी हमारी रहेगी, प्रोडक्शन हम लोग अब now we are floating tenders अलग अलग कंपनियों को दिए जा रहे हैं, वो लोग प्रोडक्शन करेंगे अलग अलग लोकेशन पे, बट टेक्नोलॉजी एंड जो उसका क्वालिटी चेक्स और जो स्टैंडर्ड ऑफ प्रोडक्शन जो है that will be controlled by Indian Railways based on our specifications.
अच्छा। जी। ऑफ कोर्स। ओके। जी, जी। Okay. Okay.
तो वो इससे ओवरऑल, क्योंकि जब हम देखिए एक जब हम रिसर्च करते हैं, आर एन डी जिसको बोलते हैं, तो आर एन डी में इनिशियल आपका कॉस्ट लगता है, लेकिन जब उसका आप रेप्लिकेशन करते हैं, मास प्रोडक्शन शुरू होता है, तो ओवरऑल प्रोडक्ट बहुत चीपर आता है।
जी। बिल्कुल। जी। बिल्कुल।
भारत में पहले ये बोला जाता था कि हम लोग रिसर्च में थोड़ा सा पीछे हैं और हम लोग बहुत सारी टेक्नोलॉजी बाहर से लाते हैं और फिर उससे हमें महंगा पड़ता है वो प्रोडक्ट।
अच्छा। जी। जी, जी।
अब क्योंकि टेक्नोलॉजी हम लोगों ने इन हाउस डेवलप की है तो टेक्नोलॉजी की कॉस्ट जो इनिशियली लगी वो हमारी लगी।
जी। जी।
अब जब हम मास रेप्लिकेशन करेंगे तो हमारी जो ओवरऑल प्रोडक्शन कॉस्ट काफ़ी कम हो जाएगी।
ट्रू।
और ट्रेन सेट अभी तक जो होते थे वो इंपोर्ट होते थे, तो you can सी कि उसमें हमारा फॉरेन रिजर्व जो है या फॉरेन करेंसी वो पेमेंट जो है वो डॉलर्स में होता था।
okay. जी।
अब जब इंडिया में हम बना रहे हैं तो वो फॉरेन एक्सचेंज वाला जो इशू है वो ख़त्म हो गया।
हाँ। जी।
This is again a very big saving for the country.
बिल्कुल, एंड वॉल्यूम्स में भी जब ये ट्रेन आएगी, पैसेंजर इसका डेली का जो यूजेज होगा, I am sure अभी तक तो सारी ट्रेन फुल जा रही है।
बिल्कुल, इस मतलब मैं बल्कि शेयर करना चाहूँगा कि अगर इसकी हम ऑक्यूपेंसी देखें, जिस दिन से ये चली है, 16 तारीख को पहली सर्विस चली थी, कमर्शियल सर्विस, और इसका जो ऑक्यूपेंसी है 140%।
तो जी। जी। ओके।
अब आप बोलेंगे 140% किसी चीज़ की ऑक्यूपेंसी कैसे हो सकती?
ओह! कैसे? हाँ, कैसे हो सकती है?
तो 140% ऐसे होती है कि कोई यात्री विशाखापट्टनम से चढ़ा, विजयवाड़ा तक आया, विजयवाड़ा में वो उतर गया, विजयवाड़ा में जब दूसरा पैसेंजर चढ़ा तो उसको वही सीट हमने अलॉट की, वो वारंगल तक आया या सिकंदराबाद तक आया।
ओके। अच्छा। जी, बिल्कुल, हाँ। ओके।
तो इस तरीके से बहुत सारे कॉम्बिनेशन अलग अलग जगह के बनते हैं, क्योंकि इसमें एन रूट हमारा वारंगल, खम्मम, विजयवाड़ा एंड राजमुंदरी, ये स्टॉपेजेस हैं।
जी। ओके। अच्छा।
तो अगर हम उस तरीके से देखें तो 140% इसकी ऑक्यूपेंसी है, मतलब it is going full and per trip average हम लोग 20 लाख रुपए की इसमें हमारी अर्निंग हो रही है।
full, हाँ। Fantastic.
So per day you can say around 40 lakh we are earning and the cost of cost of the train is 100 crore rupees.
ji. जो
So so uh, it is a very good uh, business uh, proposition also.
you going to be in हाँ, आ, मतलब इंडियन रेलवेज ग्रीन में बहुत बहुत जल्दी एटलीस्ट इस ट्रेन को लेके, क्योंकि लाइक I said कि एक्साइटमेंट भी बहुत है।
बिल्कुल।
It's a very fast train, इसमें समय की भी जो बचत होती है, I think आमतौर पे जो uh, हम देखते हैं कि कभी-कभी डिलेज भी हो जाती हैं ट्रेन्स एंड uh, मतलब स्पीड की भी जो आपने बात करी, 2.5 का जो इसका सस्पेंशन का लेवल था, अब 3.5 है वंदे भारत का।
थ्री पॉइंट फाइव
तो जो स्पीड की भी आप बात कर रहे हो, जो आप कनेक्टिविटी की बात कर रहे हो, ओवरऑल भी it makes sense कि अगर मुझे जैसे आमतौर पे हैदराबाद से काफ़ी वर्किंग जो हमारा क्लास है वो वरंगल तक ट्रैवल करता है, तो उसमें भी ट्रेन्स फुल जाती हैं।
यस,
यहाँ पे अगर मुझे 20-30% भी अगर समय की बचत हो जाती है, I think it's a great, great business proposition.
समय के बारे में आप देखिए, अगर ये जो ट्रेन है Secunderabad से और विशाखापट्टनम साढ़े आठ घंटे में पहुंच रही है, एट आवर्स थर्टी मिनट्स।
जी, वाह,
जो हमारी फास्टेस्ट ट्रेन अभी है इस रूट पे Duronto, that takes ten hours fifteen minutes.
हम्म,
So there is a direct saving of one hour forty five minutes.
सीधा दो घंटे जी,
और जो बाकी नॉर्मल ट्रेनें हैं वो तेरह घंटे लेती हैं।
ओ
तो we are saving almost four and half hours, तो which is a big saving of time, and time is money basically.
yes yes,
आप इतने लोगों का इतना समय बचा रहे हैं, तो ये एक बहुत बड़ी सेविंग है देश के लिए।
बिल्कुल जी जी।
और
खूबसूरती इंडियन रेलवेज़ की ये भी है कि उसकी जो कनेक्टिविटी है, उसकी जो रीच है, वो सारे छोटे-छोटे गांवों तक भी है। तो वंदे भारत जब यहाँ तक पहुँचेगी, I think flights एक टाइम के बाद जो हम इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि हमें समय बचाना होता है, तो यही काम जब इंडियन रेलवेज़ कम दाम पर इतने खूबसूरत एक्सपीरियंस के साथ जब देगा, तो लाइक I said कि Indian Railways will be next level.
यस, बिल्कुल एक बहुत अच्छा इसका इफ़ेक्ट आ रहा है कि जो आप कहते हैं ना एयरपोर्ट, जब आप फ्लाइट से करते हैं तो बहुत सारा टाइम आपका चेक इन में, वेटिंग में, इन सब में जाता है।
बिल्कुल, या
ट्रेन में वो थोड़ी फ्लेक्सिबिलिटी रहती है कि even if you come fifteen minutes before you can board the train.
ji Ji
तो ओवरऑल आइडिया भी यही है कि overall time from door to door should be comparable to the flight with full comfort.
ji ji या या
इसमें ये फ़ायदा है कि आप ट्रैवल भी कर रहे हैं, आप अपने लैपटॉप पे, नेट पे काम कर सकते हैं। आजकल you see काफ़ी सारे लोग जो है ऑफिस अपना लैपटॉप से ही चलाते हैं, तो फ्लाइट में तो वो रेस्ट्रिक्शन हो जाता है कि once you are in flight you are out of bound.
बिल्कुल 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 जी, Correct,
Train में आप continuously you are connected to your office and और एक बार जब ये ओवरनाइट चलने लगेंगी तो और ट्रांसफॉर्म हो जाएगा ये पूरा।
amazing जी बिल्कुल बिल्कुल ji
People will work for the whole day, travel during overnight and they will reach to the destination.
जी,
तो ये ओवरऑल जो पैसेंजर के कन्वीनियंस से ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जो इस ट्रेन को पूरा इससे बाकी ट्रेन से यूनिक और डिफरेंट बनाती हैं।
फेस ऑफ इंडियन रेलवेज पूरा ट्रांसफॉर्म हो जाएगा। तो अम, अभय कुमार जी, अनफॉर्चुनेटली मतलब एपिसोड अब हमें ख़त्म करना पड़ेगा, बट मैं सच बता रही हूँ, इतना मुझे अच्छा लगा आपसे बात करके वंदे भारत के बारे में। Secunderabad डिवीज़न में as a divisional railway manager आप जो काम कर रहे हैं, आप और आपकी team, I think hats off. It is amazing कि इंडियन रेलवेज आज इस इस लेवल पर देश को ट्रांसफॉर्म करने में पूरी जी जान से जुटा हुआ है। As a as a passenger, as a customer, जो एक्साइटमेंट आज मेरे मन में है, I am sure कि वो कहीं ना कहीं आप में भी ट्रांसलेट हो रहा है। इंडियन रेलवेज़ का ये नया चेहरा देखने के लिए, हमारी जो पैसेंजर सर्विसेज को नेक्स्ट लेवल पर जो अभय कुमार जी और उनकी टीम और पूरा देश लेकर जाने लेकर जाना चाहता है, वह देखने के लिए बहुत मैं तो उत्सुक हूँ।
अभी इनफैक्ट आपसे बात करते करते मुझे ये लग रहा है कि just for the sake of experience मैं वंदे भारत ट्रेन में एक बार you know यहाँ से विशाखापट्टनम तक जाकर आऊँ टू सी कि हमारे देश में हमारे इंजीनियर्स ने, हमारी इंडियन रेलवेज़ ने जो खूबसूरत काम किया है उसे बढ़ावा देने के लिए, उसे एक्सपीरियंस करने के लिए आज हमने वंदे भारत ट्रेन के बारे में जो पूरे सिकंदराबाद डिवीज़न में काम हो रहा है वह सुनकर बहुत बहुत अच्छा लगा, बहुत मज़ा आया, काफ़ी नई सारी चीज़ें हमें पता चली।
बिल्कुल।
मैं चाहती हूँ कि आप भी फटाफट अपनी टिकट बुक करिए, वंदे भारत का एक चक्कर लगा के आइए, एक एक्सपीरियंस करके आइए, एंड ताकि हम प्रधानमंत्री जी के इस विजन को अप्रिशिएट कर सकें। हमारे देश में जो बहुत खूबसूरत काम हो रहा है, इंडियन रेलवेज़ का ट्रांसफॉर्मेशन जो हो रहा है, उसे अप्रिशिएट कर सकें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद अभय कुमार जी, आज आप हमारे साथ स्टूडियो में आए, हमारे साथ जुड़े, आ, हमें इतनी सारी चीज़ें बताई, हमें जागरूक कराया कि इंडियन रेलवेज़ भी हमारी ही सर्विस के लिए है, हमारे लिए इतना काम कर रहा है और इतना जल्दी जल्दी कर रहा है। That's very nice to see. So आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आज आप हमारे साथ आए, स्टूडियो में हमारे साथ जुड़े।
Thank you very much, thank you, thank you very much, thank you.
Thank you so much, thank you. आज का हमारा ये जो एपिसोड था इसमें हम बात कर रहे थे वंदे भारत एक्सप्रेस के बारे में, इस ट्रेन की सेफ्टी फीचर्स के बारे में, इस ट्रेन की एमिनिटीज़ के बारे में, प्लेटफॉर्म रीडेवलपमेंट का जो काम कर रही है सिकंदराबाद की डिवीज़न, अभय कुमार जी जो डिविजनल रेलवे मैनेजर है वो आज हम हमसे बात कर रहे थे इसके बारे में। आई होप आपको आज का ये एपिसोड बहुत पसंद आया हो, वंदे भारत की आपकी टिकट बुक हो चुकी हो। uh, अगले हफ्ते नए एपिसोड में मिलते हैं चमेली के इस एपिसोड में। Thank you.